दोस्तों, आज हम आपको बताएंगे भारतीय कार्डिनल एशिया का सबसे पहला आदिवासी कार्डिनल की टेलिस्फोर टोप्पो की जीवन संघर्ष की कहानी। कृपया वीडियो शुरू से अंत तक सुनिएगा, अच्छा लगे तो वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। टेलिस्फोर प्लासिडस टोप्पो 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस, 4 अक्टूबर 2023 कैथोलिक चर्च के एक भारतीय धर्माध्यक्ष और आदिवासी समुदाय के सदस्य थे, जो एक साल तक सहसहायक के रूप में सेवा करने के बाद 1985 से 2018 तक रांची के आर्चडियोस के आर्कबिशप थे। वह 1978 से उन्नीस सौ चौरासी तक दुमका के बिशप थे। उन्हें 2003 में कार्डिनल बनाया गया था, जो भारत की आदिवासी आबादी से पहले थे। टेलिस्फोर प्लासिडस टोप्पो का जन्म 15 अक्टूबर उन्नीस सौ उनतालीस को बिहार राज्य और अब झारखंड, भारत के चैनपुर में हुआ था। वह 10 बच्चों में से आठवें थे। वह और उनका परिवार आदिवासी, स्वदेशी आदिवासी समुदाय से थे। टोप्पो ने सेंट जेवियर्स कॉलेज, रांची से और धर्मशास्त्र की पढ़ाई रोम के पोंटिफिकल अर्बानियाना यूनिवर्सिटी से की। उन्हें 3 मई उन्नीस सौ उनहत्तर को बिशप फ्रांज वॉन स्ट्रेंग द्वारा पुजारी नियुक्त किया गया था। तोरपा, झारखंड में सेंट जोसेफ स्कूल के हेडमास्टर और लिवेंस वोकेशनल सेंटर के निदेशक के रूप में कार्यकाल के बाद टोप्पो को दुमका का बिशप नामित किया गया था और 7 अक्टूबर 1978 को आर्कबिशप पायस केरकेट्टा एसजे से उन्हें एपिस्कोपल अभिषेक प्राप्त हुआ। 8 नवंबर उन्नीस सौ चौरासी को उन्हें झारखंड राज्य की राजधानी रांची का कोएडजुटर आर्कबिशप नियुक्त किया गया। वह 7 अगस्त 1985 को वहां आर्कबिशप बने। टोप्पो को 21 अक्टूबर 2003 को पोप जॉन पॉल द्वितीय द्वारा कार्डिनल पुजारी बनाया गया था, जिसे सैक्रो कोर डी गेसु एगोनिजेंट ए विटिनिया का नाम मात्र चर्च दिया गया था। वह भारत के तीसरे कार्डिनल, पहले आदिवासी और पहले आदिवासी भारतीय थे। उन्होंने कहा कि कार्डिनल की उपाधि भारत में जनजातीय चर्च के लिए विशिष्टता का प्रतीक और इसके विकास की मान्यता है। टोप्पो 2005 के पोप कॉन्क्लेव में निर्वाचक थे, जिसमें जोसेफ रत्जिंगर को पोप बेनेडिक्ट 16 के रूप में चुना गया था। 2006 में दो अवसरों पर भारत के कैथोलिक बिशप सम्मेलन के दो वर्षीय अध्यक्ष के रूप में चुना गया था। उन्होंने भारत के कैथोलिक बिशप सम्मेलन के अध्यक्ष के रूप में भी कार्य किया, जो कि बना था। केवल लैटिन संस्कार बिशप 2001 से 2004 और 2011 से 2013 तक। 2008 में बिशपों की धर्मसभा में उन्होंने विश्वव्यापी प्रयासों का समर्थन किया, लेकिन सच्चाई को कमजोर करने के खिलाफ चेतावनी दी और ईस्टर के उत्सव के लिए एक सामान्य तिथि पर सहमति का आह्वान किया।
2012 में न्यू इवेंजलाइजेशन पर धर्मसभा में उन्होंने धार्मिक आदेशों से मिशनरी कार्यों के लिए खुद को नए सिरे से प्रतिबद्ध करने का आह्वान किया। टोप्पो उन कार्डिनल निर्वाचकों में से एक थे जिन्होंने 2013 के पोप सम्मेलन में भाग लिया था, जिसमें पोप फ्रांसिस का चयन किया गया था। 11 फरवरी 2008 को उन्होंने मैरी पर एक नई मैरियन हठधर्मिता की घोषणा करने का आह्वान किया, Mediatrix of Grace, Coredemptrix of Humanity, जिसमें यीशु एकमात्र और अद्वितीय मध्यस्थ थे। टोप्पो एलिजा इंटरफेथ इंस्टीट्यूट के विश्व धार्मिक नेताओं के बोर्ड में बैठे। पोप फ्रांसिस ने 24 जून 2018 को रांची के आर्क बिशप के रूप में टोप्पो का इस्तीफा स्वीकार कर लिया और उनके उत्तराधिकारी फेलिक्स टोप्पो, जमशेदपुर के बिशप की घोषणा की। थेलेस्पोर टोप्पो का तिरासी वर्ष की आयु में 4 अक्टूबर 2023 को रांची के Constant Levens Hospital and Research Centre में निधन हो गया। पोप फ्रांसिस ने कार्डिनल टेलिस्फोर प्लासिडस टोप्पो को Federation of Asian Bishops Conference FABC की ग्यारहवीं पूर्ण सभा के लिए अपने विशेष दूत के रूप में नामित किया, जो 28 नवंबर से 4 दिसंबर 2016 तक कोलंबो, श्रीलंका में हुई थी। 2002 में उन्हें झारखंड में किए गए विशिष्ट सामाजिक कार्यों के लिए झारखंड रत्न पुरस्कार मिला। असाधारण धारणा और तीव्र अवलोकन से संपन्न कार्डिनल टोप्पो हाशिए पर रहने वाले लोगों के साथ साथ धार्मिक जीवन और धार्मिक सोच का मार्गदर्शन करने के लिए भगवान का एक चुना हुआ साधन थे। वह गरीबों और जरूरतमंदों की सेवा के लिए समर्पित व्यक्ति हैं। उनकी उदारता, उपलब्धता और करुणा ने स्पष्ट रूप से उन्हें एक उत्कृष्ट व्यक्ति बना दिया है, जिसका सभी लोग सम्मान करते हैं। उनके स्नेहपूर्ण निहत्थे व्यक्तित्व ने उन्हें सभी क्षेत्रों में मित्र और प्रशंसक बना दिया। उन्हें चर्च के विकास, गरीबों और जरूरतमंदों के लिए सांत्वना और एक बहुत ही विशेष तरीके से छोटा नागपुर आदिवासियों के कल्याण और बहुआयामी प्रगति के लिए प्रतिबद्ध और चिंतित माना जाता है। कार्डिनल टोप्पो कई गुणों वाले व्यक्ति हैं, कुछ जन्मजात और कुछ आत्मानुशासन और अंतर्दृष्टिपूर्ण अवलोकन के माध्यम से प्राप्त किए गए। वह पूरी तरह से जमीन से जुड़ा हुआ व्यक्ति है और उत्कृष्टता की तीव्र मांग करता है। सुव्यवस्था एवं नियमितता उनकी पहचान है। उनकी ईमानदारी, विनम्रता, सरलता, उदारता, शांति, सौम्यता, साहस और आत्मविश्वास उनके महान व्यक्तित्व के मोती हैं। कार्डिनल टोप्पो का आध्यात्मिक जीवन अत्यंत सरल एवं उल्लेखनीय है। वह प्रार्थना और गहरी आस्था वाले व्यक्ति हैं।
मसीह में उनका विश्वास और सार्वभौमिक चर्च के साथ उनका जुड़ाव अटल है। पवित्र यूचरिस्ट के प्रति उनका प्रेम, यीशु के पवित्र हृदय के प्रति समर्पण और माता मरियम के प्रति स्नेहपूर्ण लगाव उनके प्रतिबद्ध और अटूट व्यक्तित्व के स्रोत हैं। उनकी ऊर्जा का स्रोत और रहस्य पूरी तरह से पवित्र संस्कारों और प्रार्थनाओं में निहित है। कठिन कार्यक्रमों और जीवन की कठिन परिस्थितियों के बावजूद वह पवित्र यूचरिस्ट, रोजरी या चर्च की प्रार्थनाओं को कभी नहीं भूलते। वह चौवन वर्षों तक पादरी, चवालीस वर्षों तक बिशप और उन्नीस वर्षों तक कार्डिनल रहे। दोस्तों, उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अपने फैमिली ग्रुप में शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।